जई मेंज हो या जई एड़ानस्ट हो वंच पावर इंफिनिटी को दोनों ही बहुत पसंद करते हैं मैं सोच रहा हूं इस N को इधर ले लेते हैं और X को इधर ले लेते हैं कर सकता हूं ना तो अगर आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो यह जो कहानी है यह जो कहानी है इस माइनस N को मैंने माइनस 1, माइनस 1, माइनस 1, माइनस 1 करते हुए N जगहों पे लिख दिया, ठीक है? लोग के अंदर एक 1 पावर इंफिनिटी फोम बन रही है, सर ये तो देखो, E की पावर 2X माइनस 1 बाई 2X ये भी 1 बन जा सर, ओरे? क्वेश्चन एक्वेश्चन में 1 पावर इंफिनिटी फोम से आए, इसकी बहुत जादा संभावनाय रही है लिमिट्स का क्वेश्चन है, यहाँ पे लेफ्ट एंड साइड में एक लिमिट है, 9 के बराबर है, मुझे N की वैल्यू बतानी है यार 1 पावर इंफिनिटी बहुत इंपोर्टेट है, जई मेंस हो या जई एडवांस्ट हो, 1 पावर इंफिनिटी को दोनों ही बहुत पसंद करते हैं अगर 1 पावर इंफिनिटी फोम के उपर आपकी इनफ प्रेक्टिस नहीं है, तो यार प्रेक्टिस कर लीजिए question examination में one power infinity form से आए इसकी बहुत ज़ादा संभावनाए रहती है screen पे आपके सामने ये limit का question है आप copy pen उठाएं, question को लिखें, solve करें अगर आप solve कर सकते हैं, solve कर लेते हैं तो मुझे लगेगा one power infinity form यार आपने अच्छे से सीखी है उसके बाद मेरा solution देखिएगा यहाँ पे लिमिट लिखे देखिए, one by x into यहाँ पे into ln है ना, ln बोले तो log with base e ठीक है ना और इसके अंदर ये मसाला लिखा हुआ है, बोला है कि limit मेरी 9 के equal है, आप n की value बताइए अच्छा जी, मैं क्या करता हूँ यहाँ पे ये जो 1 by x है ना, लोग की property का इस्तिमाल करके इस 1 by x को इसकी खोपड़ी पे टांग देता हूँ ठीक है ना, इस 1 by x को जब मैं इसकी खोपड़ी पे टांग हूँगा देखिए जरा scene कैसा होगा इस मदमस्त scene को देखिए मेरे दोस्त ये 1 by x मैं इसकी खोपड़ी यहाँ पे टांग रहा हूँ ये करके यहाँ पे मैंने टांग दिया, ठीक अब x की value 0 अगर आप put करके देखेंगे इस पूरी कहानी में तो ये 0 पूट करके 1 प्लस 1 प्लस 1 एंड सो ओन 1 तो ये value मेरी n बन जाती है n by n किसको अप्रोच करेगा ये चीज 1 को अप्रोच करेगी x की value है, 0 डालोगे तो ये मेरी infinity को अप्रोच कर रही है तो अगर आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो ये जो कहानी है ये जो कहानी है, ये जो कहानी है ये 1 पावर infinity form को बना रही है तो one power infinity form का यहाँ पे सवाल है लोग के अंदर एक one power infinity form बन रही है और one power infinity form जब भी बनती है limit x approaching to a formula क्या use होता है अगर मालो fx की खोपड़ी पे gx लिखा हो और मेरा one power infinity form बन रहा हो तो formula क्या इस्तेमाल करते हैं अपन formula इस्तेमाल करते हैं e की power में e की power में gx into fx minus 1 fx minus 1 नहीं पता तो यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ यह मेरे दोस्त मेरा formula है जिसको हम इस्तेमाल करते हैं नहीं पता तो यहाँ पे बता दिया मैंने अब मैं क्या करूंगा मैं यहाँ पे करने वाला हूँ one power infinity form को solve करने वाले formula का इस्तेमाल ठीक है तो यहाँ पे ln तो लिखा ही है ठीक है अब इसको यहाँ पे formula अपला है अगर इसके अंदर करते हैं तो यह हो जाएगा e की power में e की power में यह 1 by x 1 by x into यह पूरी कहानी यह पूरी कहानी यह वाली जो चीज है और minus 1 ठीक है अब यहाँ पे देखो base भी मेरा e ही रहता है number भी मेरा e है तो यह सारी कहानी हट जाएगी और मेरे को यह सब चीज मिल जाएगी ठीक है ना लोग की property का यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं आपन तो यह मेरे को मिलता है limit तो मेरी extending to 0 है ही 1 by x into 1 by x into यहाँ पे यह पूरी कहानी ठीक है ना यह पूरी कहानी ठीक हरो lcm ले लेता हूं मैं है ना यह minus n lcm लेकर लिख देता हूं तो जब मैं lcm लूँगा तो यह हो गया e की power x plus e की power 2x plus e की power 3x ऐसा करते करते e की power nx सकतो थाई है ना फिर मैंने minus 1 को n से multiply करके LCM ले लिया ना तो minus n हो गया ठीक है यहां तक देख लो यहां तक मेरे को लगता नहीं कोई समझ्चा आपको होगी ठीक है अब देखो यहां पे n terms है यह आपको बता दी थी मैंने n terms है clearly आप देख सकते हो अब n terms है और यहां minus n है तो इस minus n को में क्या कर रहा हूँ minus 1 इसको दे रहा हूँ minus 1 इसको दे रहा हूँ minus 1 इसको दे रहा हूँ मतलब minus n को मैं minus 1 minus 1 minus 1 तोड़ के लिख रहा हूँ कैसे लिख रहा हूँ देखिए आप minus 1 minus 1 minus 1 तोड़ के लिख रहा हूँ E की पावर X के बगल में माइनस 1 लिखा, E की पावर 2X के बगल में माइनस 1 लिखा, करते करते last में E की पावर NX के बगल में माइनस 1 लिखा, इस माइनस N को मैंने माइनस 1, माइनस 1, माइनस 1, माइनस 1 करते हुए N जगहों पे लिख दिया, ठीक है, इनफेक्ट मेरा एको और मन कर रहा है, मैं सोच रहा हूँ इस N को इधर ले लेते हैं और X को इधर ले लेते हैं, कर सकता हूँ न, यह जो N है इसको बहार ले लेते हैं, और X को ले लेते हैं अंदर, यह लो, N को ले लिया मैंने बहार, और X को ले लेते हैं अंदर, ठीक है, यह एक्स को ले लिए मैंने अंदर यहां तक कोई अगर समश्या तो पूछ लो भई पूछिए जरा यहां तक कोई प्रॉब्लम होनी नी जी आपको ठीक है correct है जी अब मैं इसको ध्यान से देखूंगा अरे सर यह तो formula बन गया किस चीज का formula बन गया सर यह तो 1 होता है बन गया करते करते अगर मैं यहां पर N से कर दूँ multiply divide तो यह भी चीज मेरी 1 बन गई अच्छा आप देखिए यह पूरी लिमिट है ना मेरी यह 9 के बराबर है मैं आपको बता दूँ यह मेरी 9 के बराबर चल रही है यह मेरी 9 के बराबर चल रही है ठीक है तो आप यहां प ठीक है divide by कितना है N ठीक है equal to मेरा 9 है जी equal to मेरा 9 चल रहा है ठीक है अब यह ऊपर मेरा क्या बन गया simple AP बन गया इनका सम तो मेरे को करना आता ही है यह हो गया मेरे दोस्त N into N plus 1 divide by N ठीक है this is equal to 9 N into N plus 1 by 2 यह जो सम होता है कितना होता है यह होता है N into N plus 1 by 2 ठीक है यह cancel हो गया ठीक है 2 को इधर ले गए तो यहाँ पर आप देख सकते हो N plus 1 मेरा कितना हो गया 18 तो N plus 1 अगर 18 है तो मेरे दोस्त N कितना आ गया इस तरीके के problem exam में टपक जाते हैं यार इस तरीके question exam में खुब टपकते हैं मुझे लगा important problem है मेरे को यह important scenario समझ में आता है कि यह scenario important scenario है ठीक है अटक जाता है exams में मेरे को लगा आपके साथ discuss करना चाहिए इसलिए discuss कर लिया I hope आपको बात समय में आगी होगी ठीक है question solve करना mathematics का सबसे important part है different situation में different problems में आप अपने skills का कैसे use करते हो skills कैसे आप जो theory जानते हो plus आपके अंदर जो question solve करने की ability calculation करने की ability उसको किस तरीके से use करते हो बहुत important है